Channel Patient Care. I am Dr Rakesh Kumar. Today I discuss about the how to insert Ryles tube in patient. ठीक है ना। ये सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि पेशेंट के अंदर ryles tube kaise dala जाता है, तो आज इसी बारे में डिस्कस करेंगे। इसका रिक्वायरमेंट सबसे पहले पहले हम लोग समझ लें कि रिक्वायरमेंट क्या है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये ryles tube है, इस पर नंबर लिखा होता है। जैसे कि आप इस पर देख सकते हैं, ये सोलह नंबर का ryles tube है, एडल्ट के लिए यूज होता है। According to age Ryles tube variant करता है, ठीक है। बच्चों के लिए ryles tube अलग आएंगे, ठीक है ना, बड़ों के लिए अलग ryles tube, ठीक है ना, एडल्ट के लिए अलग, ओल्ड एज के लिए अलग। According to age Ryles tube का नंबर चेंज होता है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है आपको, ryles tube जो जिस बच्चे को या जिस आदमी को जो फॉलेज कैथेटर जितना नंबर का लगा हो, ठीक उसी नंबर का राइल्स, एक नंबर यहाँ पे है और दूसरा डाला जाता है इस पे, जो कि आपका नंबर रहेगा लिखा हुआ। फर्स्ट रिक्वायरमेंट ये है। दूसरे रिक्वायरमेंट क्या है, सबसे पहले आप लोग हम लोग ले लेंगे ग्लव्स। इसको प्रोसेस क्या है, ग्लव्स, एक इसको बोलते हैं टोमी सिरिंज, जो इस तरह का लगा हो, ये देख सकते हैं बाकियों सिरिंज से इसका थोड़ा सा ये जो हेड पार्ट है ये निकला हुआ है, इसको बोलते हैं टोमी सिरिंज। ये है ग्लव्स हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये लॉक्स टू परसेंट, लॉक्स पर टू परसेंट जेली जो जो लोकल एनेस्थेसिया के रूप में यूज करते हैं हम लोग, ठीक है ना, ये इसको यूज करेंगे। और डायनाप्लास्ट, ये डायनाप्लास्ट का कट दिया गया है ताकि ये ryles tube को होल्ड कर सके और नोज में चिपका सके, क्योंकि पेशेंट को अगर ryles tube को होल्ड नहीं करेंगे तो वो बाहर खींच देगा। तो इस बारे में हर हमेशा ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना, कि ryles tube को होल्ड करने के लिए डायनाप्लास्ट सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि वो उखड़ता नहीं है। जैसे कि माइक्रोपोर है तो वो क्या है कि वो स्लिप कर जाता है बार बार, तो ध्यान रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा डायनाप्लास्ट का यूज करें। अब हम लोग प्रोसेस के आगे चलते हैं, देखते हैं कि कैसे इंसर्ट करता है। आपको हम इस वीडियो में दिखाएंगे अभी पेशेंट पे ही कि कैसे डाला जाता है, और इस चीज़ को ध्यान से सुनिए, ठीक। यस दोस्तों, तो अब हम लोग देखेंगे पेशेंट पे कैसे लगाया जाता है। फर्स्टली पेशेंट को प्रोन पोजीशन में हम लोग लेटा लेंगे, पेशेंट को प्रोन पोजीशन में लेटा लेंगे, ग्लव्स पहन के देखिए तैयार हैं। अब इसको देखने के लिए सबसे पहले हम लोग यूज करेंगे लॉक्स जेली, जो टू पर दो परसेंट है, जो लोकल एनेस्थेसिया के रूप में, ये हम लोग नाक में फर्स्टली इंसर्ट करेंगे, ठीक है। फिर हम आप लोग को ryles tube का कैसे इंसर्ट करना है वो दिखाएंगे, आप लोग कंटिन्यू बने रहें। ये देखिए लॉक्स जो है इसको नोज़ में फर्स्टली हम लोग डाल लिए हैं, ठीक है, वो इंटरनल तक, ताकि जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा हो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। यहाँ पे रख लेंगे हम लोग ताकि इस पे लगाने में आसानी हो। ग्लव्स पे हम लोग ले लिए हैं, ठीक है। अब आपको देखिए, कोई इसको फाड़ने के लिए हम लोग डायरेक्ट टच नहीं करेंगे। इसको देखिए किस तरह से निकाला जा रहा है, ठीक है। ये देखिए हमने डायरेक्ट टच नहीं किया है, ठीक है। ये ग्लव्स जो पहने हैं वही डायरेक्ट टच करेंगे और उसी तरह इनको स्टार्ट होगा। अब आप लोग देखेंगे ये आगे का प्रोसेस। ये देखिए किस तरह लॉक्स को लगाया जा रहा है, ठीक है। ये अच्छी तरह इसको, ताकि इनको पेन ना हो, ताकि इनको कोई तकलीफ ना हो, लोकल दर्द ना हो, इसी वजह से इसमें डाला जाता है। पेशेंट थोड़ा कंसस है, थोड़ा डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। इसको बोलेंगे घोटने के लिए, घोटो, बेड उठाइए, बेड उठाइए, थोड़ा घोटो घोटो, देखते रहना है, ठीक है। डालो डालो, घोटो घोटो, माउथ माउथ में हम लोग चेक कर लेंगे। ए जी
हटो अरे सब कस के मारिए साला जी।
आप इसको Ryles tube इंसर्ट कर दिया गया है और ये जो डायनाप्लास्ट था यही चिपकाने के लिए, होल्डिंग के लिए डाला गया है, ठीक है। इसमें जो है यहाँ पे सब मेजरमेंट किया रहता है, ठीक है ना। 160, 150, लगभग 150 बाहर रहेगा, बाकी जो है इंटरनल इसको इंसर्ट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर हमको इसको चेक कैसे करेंगे कि गया है या नहीं, इसमें देखिए इसका हेड बना हुआ जो है इसका, इसमें हम टोमी सिरिंज को ऐड करेंगे और यहाँ से स्टेथोस्कोप लेंगे, ठीक है, ऐसे लेकर के यहाँ पे रखेंगे और टोमी सिरिंज से जैसे ही एयर दिया जाएगा, यहाँ पे देखिए आवाज़ हुआ, ठीक है। तो इससे हम लोग कंफर्म हो गए कि एब्डोमेन के पास स्टमक में ही, बंद कीजिए उसको, स्टमक में ही आ गया है, ठीक है। तो जैसा कि हमने देख लिया कि ये Ryles tube का प्रोसेस ख़त्म। अब इसका यूज़ कैसे कैसे, कोई भी फूड देने के लिए, जैसे कि मान लेते हैं लिक्विड फूड अगर ओरली स्टार्ट करना है पेशेंट को, तो इसके थ्रू हम लोग ये टोमी सिरिंज में लोड करके फिर उसमें इंसर्ट करेंगे। कोई मेडिसिन देना है तो इसमें इंसर्ट करेंगे, और कैसे देना है ये अभी हम आपको दिखा दे रहे हैं कि इसको कैसे चलाया जाता है और कैसे इसको चलाने का एक सबसे अच्छा प्रोसेस है। सबसे फर्स्टली इसको होल्ड कर लेंगे, ये इस तरह करके बंद कर लेंगे, ठीक है। और इसमें टोमी सिरिंज को ऐड कर लेंगे, ठीक है। और ये देखिए जैसा कि देख सकते हैं इसमें टोमी सिरिंज को ऐड कर लेना है, इसको फोल्ड करके, ठीक है। ये स्टार्ट हो गया। अब इसमें कुछ भी वाटर दीजिए, कुछ भी देना है, ठीक है ना, मेडिसिन देना है, वाटर देना है, ठीक है ना। इसमें देख सकते हैं डायरेक्ट कितना एमएल देना है, हम लोग पहले नाप लेंगे, ठीक है। बस देखिए इसमें नाप लिए, मान लेते हैं टेन एम एल देना है, इसको फिर ओपन कर देना है, ठीक है। ये जैसे देख रहे हैं चला गया, ठीक है। इसको बंद करने का यही एक प्रोसेस है, इसको इस तरह फोल्ड कीजिए, निकालिए टोमी सिरिंज को, ठीक है, और फिर इसको होल्ड कर दीजिए, ठीक है। ये एक प्रोसेस हो गया आपका, इसको फिर छोड़ देना है, ये एक हो गया। अब दूसरा यूज इसका क्या है, अगर किसी पेशेंट को, ठीक है ना, फ्लैचुलेंस वाली दिक्कतें हैं, गैस वाली बहुत दिक्कतें हैं, नहीं निकल रहा है गैस, हम लोग मेडिसिन दे रहे हैं निकल नहीं रहा है, उसको क्या करना है, Ryles tube डालना है, इसको ओपन कर देना है। ये जो ryles tube को उसमें ला, इसको ओपन करके एक पॉलीथीन में बांध देंगे। इससे क्या होगा, स्टमक का जो भी गैस होगा इसके थ्रू बाहर आ जाएगा, ठीक है। एक प्रोसेस, क्योंकि उधर तो ओपन है और इधर भी ओपन ट्यूब है, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग समझ चुके हैं इसके ryles tube के बारे में, ये किस तरह से डाला जाता है, क्या होता है, ठीक है ना, और क्यों इसको डालना है, क्या यूज है, Medicine डालने के लिए, फीडिंग देने के लिए, कुछ भी स्टार्ट करना है तो इससे हम फर्स्टली स्टार्ट करते हैं। धन्यवाद। Please like, comment, subscribe my channel. Thank you.